Assalamu alaikum. Welcome back. This is me Hamid Khan and you're watching my channel Hamid Biologist. Dear viewer, आज हम Endocrine nursing के सेकंड पार्ट को डिस्कस कर रहे हैं और इसमें आज के डिसऑर्डर में हम syndrome of inappropriate hypersecretion of antidiuretic hormone को डिस्कस करेंगे। Syndrome of inappropriate hypersecretion of antidiuretic hormones ये भी एक डिसऑर्डर होता है और जिसमें एंटी डायूरेटिक हार्मोन की सिक्रीशन हाइपर हो जाती है, यानी एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स जब ज़्यादा से ज़्यादा सिक्रेट होता है तो उसकी वजह से syndrome of inappropriate hypersecretion of antidiuretic hormone cause हो जाता है। Now anti diuretic hormone के बारे में पढ़ेंगे। Anti diuretic hormone pituitary gland produce करता है और इसका बुनियादी काम ये होता है कि जो किडनी के अंदर वाटर की रीएब्जॉर्प्शन होती है वो एंटी डायूरेटिक हार्मोन की वजह से होती है। अगर एंटी डायूरेटिक हार्मोन की सिक्रीशन बढ़ जाती है तो ज़्यादा से ज़्यादा वाटर एब्जॉर्प्शन हो जाती है और फिर यूरिन कंसनट्रेटेड प्रोड्यूस होता है। कंसनट्रेटेड यूरिन से मुराद ये होता है कि यूरिन में सोडियम की मिकदार बढ़ जाती है और बॉडी के तमाम जो सोडियम होते हैं वो लॉस हो जाते हैं और इस कंडीशन को हम syndrome of inappropriate hypersecretion of antidiuretic hormone कहते हैं। कॉजेज़ की बात करें तो अमूमन जो सियाद होता है यानी कि syndrome of inappropriate antidiuretic hormone, इसके कॉजेज़ में ट्यूमर शामिल होता है, जैसे कि सेरिब्रल ट्यूमर्स हो गया, लंग ट्यूमर्स हो गया, या इसके अलावा डिफरेंट कैंसर हो गए, उसकी वजह से एंटी डायूरेटिक हार्मोन की सिक्रीशन बढ़ जाती है, क्योंकि जो कैंसर सेल होते हैं, ट्यूमर सेल होते हैं, उससे एंटी डायूरेटिक हार्मोन जो है खुद बहुत प्रोड्यूस होती है। नॉर्मली एंटी डायूरेटिक हार्मोन जो है प्लाज्मा को हाइपोटोनिक रखती है, यानी उसमें पानी की मिकदार बिल्कुल नॉर्मल होता है और सोडियम की मिकदार भी नॉर्मल होता है। हाइपोटोनिक सॉल्यूशन जो होता है प्लाज्मा का वो एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स की सिक्रीशन को स्टॉप कर देता है और जब एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स की सिक्रीशन स्टॉप हो जाती है तो उसकी वजह से बॉडी जो है नॉर्मली अपना फंक्शन परफॉर्म करती है और जो प्लाज्मा होता है उसकी ओस्मोसिस यानी ऑस्मोलैरिटी भी मेंटेन रहती है। लेकिन सियाद की कंडीशन में यानी इस डिसऑर्डर में एंटी डायूरेटिक हार्मोन चूँकि ट्यूमर सेल से जो है प्रोड्यूस होता है और जब ये ट्यूमर सेल से प्रोड्यूस होते हैं तो हाइपोटोनिक प्लाज्मा उसको इनहिबिट नहीं कर पाता। साइन एंड सिम्टम्स की बात करें तो इससे लॉस ऑफ एपेटाइट हो सकता है, यानी भूख का नहीं लगेगा, वेट लॉस हो जाता है, नोजिया एंड वोमिटिंग, सर का दर्द, मसल्स वीकनेस, मसल्स में स्पाज्म और मसल्स में क्रैम्पिंग, मसल्स फटीज, इसके अलावा रेस्टलेसनेस और इरिटेबिलिटी ये इसके साइन एंड सिम्टम्स में शामिल है। और इसके सीवियर साइन एंड सिम्टम में पेशेंट कोमा या इसके अलावा कन्वर्जन्स की तरफ जा सकता है और जिसके बाद पेशेंट की डेथ भी हो सकती है।
नाउ अभी हम डायबिटीज़ इंसिपिडस की बात करेंगे। डायबिटीज़ इंसिपिडस में बेसिकली ये किस्म का डायबिटीज़ होता है जो कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी डिसऑर्डर कहलाता है। इसमें बेसिकली वाटर जो होगा ज़्यादा से ज़्यादा यूरिन में प्रोड्यूस होगा। अब यूरिन में वाटर क्यों प्रोड्यूस हो रहा है, इसकी वजह यह है कि यहाँ पर एंटी डायूरेटिक हार्मोन की सिक्रीशन कम हो जाएगी। इससे पहले जो डिसऑर्डर था SIADH, syndrome of inappropriate anti diuretic hormone, उसमें वेजोप्रेसिन यानी कि एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स की मिकदार बढ़ गई थी। और एंटी डायूरेटिक हार्मोन का काम ये होता है कि किडनी में जो नेफ्रॉन होता है उस नेफ्रॉन से वाटर की रीएब्जॉर्प्शन करता है। अब चूंकि वहाँ पे बढ़ गई थी तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी की रीएब्जॉर्प्शन हो रही थी और यहाँ पर बेसिकली एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स की मिकदार कम हो जाती है, ना होने के बराबर हो जाती है और नतीजतन किडनी से ज़्यादा से ज़्यादा यूरिन प्रोड्यूस होता है, ज़्यादा से ज़्यादा पेशाब प्रोड्यूस होता है और उस पेशाब में पानी की मिकदार बढ़ जाती है जो कि बॉडी में डिहाइड्रेशन कॉज करवाती है। इसे हम बेसिकली नेफ्रोजेनिक डायबिटीज़ इंसिपिडस भी कहते हैं। कॉजेज़ की बात करें तो ये एंटी डायूरेटिक हार्मोन की डेफिशिएंसी से होता है, जैसे कि आपको पहले बताया। और एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स की डेफिशिएंसी क्यों होता है, इसकी भी वजूहात है। सबसे पहले लेजन या इंजरी, या इसके अलावा degeneration of supraoptic and paraventricular nuclei of hypothalamus. जो पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियाई होती है हाइपोथैलेमस की, उसमें अगर कोई इंजरी हो गई, या इसके अलावा सुप्राऑप्टिक या पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियाई में कोई डीजनरेटिव डिसऑर्डर पैदा हो गया, तो उसकी वजह से हाइपोथैलेमस काम करना छोड़ देगा। और जब हाइपोथैलेमस काम करना छोड़ देगा तो पिट्यूटरी ग्लैंड स्टिमुलेट नहीं होगा, और पिट्यूटरी ग्लैंड स्टिमुलेट नहीं होगा तो anti diuretic hormone posterior gland से प्रोड्यूस नहीं होगा। या इसके अलावा हाइपोथैलेमो हाइपोफिसियल ट्रैक्ट, ये एक ट्रैक्ट होता है जो हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी ग्लैंड दोनों को कनेक्ट करता है। अगर इसमें कोई ज़ख्म हो गया, कोई चाल वगैरह बन गई, तो उसकी वजह से भी डायबिटीज़ इंसिपिडस कॉज हो सकता है। इसके अलावा पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड में अगर एट्रोफी हो गई, उसके सेल ने काम करना छोड़ दिया, तो उसमें भी ये कंडीशन पैदा हो सकती है। या इसके अलावा inability of renal tubules to give response to antidiuretic hormones. जो रीनल ट्यूब्यूल्स होते हैं जिसे हम बेसिकली नेफ्रॉन कहते हैं, अगर उस नेफ-, नेफ्रॉन के रिसेप्टर ने एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स को रिस्पॉन्स करना छोड़ दिया, तो फिर अगर एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स होंगे भी तो चूंकि रीनल ट्यूब्यूल्स यानी नेफ्रॉन्स के रिसेप्टर काम करने छोड़ गए, तो उसकी वजह से डायबिटीज़ इंसिपिडस हो सकता है। इस कंडीशन को हम बेसिकली नेफ्रोजेनिक डायबिटिक इंसिपिडस कहेंगे, जिसमें नेफ्रॉन्स के ऊपर जो रिसेप्टर्स होते हैं जो एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स को रिस्पॉन्स करते हैं, अगर वो काम करना छोड़ देते तो इस कंडीशन को हम बेसिकली नेफ्रोजेनिक डायबिटिक इंसिपिडस कहते हैं। साइन एंड सिम्टम्स की बात करें तो पॉलीयूरिया, पॉलीयूरिया का मतलब ये होता है कि large quantity of dilute urine. Dilute urine से मुराद ये होता है कि पेशाब में पानी की मिकदार ज़्यादा होगी और उसकी फ्रिक्वेंसी भी ज़्यादा होगी, बार बार पेशाब आएगा, शिद्दत से आएगा और उसमें पानी की मिकदार बहुत ज़्यादा होगी। और डेली आउटपुट जो है चार से लेकर बारह लीटर जो है यूरिन प्रोड्यूस होगा।
एंटीडाययूरेटिक एंटीडाययूरेटिक हार्मोन्स की एब्सेंस की वजह से जो एपिथेलियल सेल्स होते हैं डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स नेफ्रॉन के जो डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स में एपिथेलियल सेल्स होते हैं, उसमें बेसिकली चूँकि वहाँ पे कलेक्टिंग डक्ट भी जुड़ा होता है, उसमें इम्पर यानी उसमें एक कंडीशन पैदा होता है जिसे हम इम्परमेबिलिटी कहते हैं। इम्परमेबिलिटी ऑफ वाटर से मुराद ये होता है कि वाटर की रीअब्जॉर्प्शन ख़त्म हो जाती है, क्योंकि एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स का काम यही होता है कि वो वहाँ पर परमिएबिलिटी कॉज करवाती है। परमिएबिलिटी की वजह से वाटर की रीअब्जॉर्प्शन पॉसिबल हो जाती है और पानी दोबारा बॉडी में जो है कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन चूंकि यहाँ पर इम्परमिएबल कंडीशन पैदा हो जाता है एंटी डायूरेटिक के एपिथेलियल सेल जो डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स और इसके अलावा कलेक्टिंग डक्ट में पाए जाते हैं नेफ्रॉन के, तो उस कंडीशन से भी बेसिकली सीवियरिटी बढ़ जाती है, बॉडी के अंदर एबनॉर्मलिटीज़ बढ़ जाती हैं। सेकंड जो मेजर साइन है उसमें पॉलीडिप्सिया है। पॉलीडिप्सिया का मतलब ये होता है कि शिद्दत का प्यास लगना, इनटेक ऑफ एक्सेस वाटर, पानी की तलब बार बार बढ़ जाती है। और पॉलीयूरिया की वजह से जो थर्स्ट सेंटर होता है जिसे हम हाइपोथैलेमस कहते हैं, उसमें लार्ज उसमें प्यास की शिद्दत बढ़ जाती है। अब प्यास को कौन कंट्रोल करता है? प्यास को हाइपोथैलेमस कंट्रोल करता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा बेसिकली हमें पानी की ज़रूरत पड़ती है, पेशेंट को पानी की ज़रूरत पड़ती है। इस कंडीशन को हम पॉलीडिप्सिया कहते हैं। थर्ड बेसिकली डिहाइड्रेशन होती है। कुछ ऐसे केसेस होते हैं, ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि कुछ ऐसे केसेस होते हैं कि जिसमें जो थर्ड सेंटर होता है जिसे हम हाइपोथैलेमस कहते हैं, वो उसमें भी कभी कभार लीजन हो जाती है, उसमें भी कभी कभार जो है ज़ख़म हो जाते हैं। तो उसकी वजह से जो हाइपोथैलेमस होता है उसका जो थर्स्ट सेंटर होता है जिसे हम प्यास का सेंटर भी कहते हैं, वो काम करना पेशेंट में छोड़ दे छोड़ देता है, तो पेशेंट को प्यास नहीं लगती और यूरिन बार बार प्रोड्यूस होता है और इसके नतीजे में जो वाटर होते हैं और आयंस होते हैं वो बॉडी से रिलीज़ हो जाते हैं और बॉडी में डिहाइड्रेशन कॉज होती है। सेकेंड डिसऑर्डर को हम डिस्कस करेंगे जिसे हम dystrophia एडिपोजोजेनिटल्स कहते हैं। dystrophia एडिपोजोजेनिटल्स बेसिकली ये एक कंडीशन होता है जिसको हम ओबेसिटी और इसके अलावा हाइपोगोनेडिज्म से रिजेंबल कर सकते हैं। और इसमें जो एडोलेसेंस बॉय होते हैं जिसकी एज तकरीबन ट्वेल्व से लेकर थर्टीन एज के दरमियान जो बच्चे होते हैं उनमें ये कंडीशन पैदा होता है और इसे हम बेसिकली फोरलिच सिंड्रोम भी कहते हैं या इसके अलावा हाइपोथैलेमस इन्यूचिज्म भी कहते हैं। ये एक ऐसा कंडीशन होता है जिसमें जो गोनेडोट्रोपिक हार्मोन्स होते हैं उसकी सिक्रीशन कम हो जाती है। कॉजेज़ की बात करें तो hypo activity of both anterior and pituitary, anterior और पोस्टीरियर पिट्यूटरी दोनों की एक्टिविटी बिल्कुल डिक्रीज हो जाती है। या इसके वजह में कॉजेज़ में ट्यूमर्स भी हो सकते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड या हाइपोथैलेमिक रीजन में अगर ट्यूमर हो गया तो उसकी वजह से भी हो सकता है। और इसके अलावा गोनेडल डेवलपमेंट प्रॉपर नहीं हो पाती उसकी वजह से भी हो सकता है। एट्रोफी या इंजरी ऑफ पिट्यूटरी ग्लैंड ये भी इसके कॉजेज़ में शामिल है। Genetic inability of hypothalamus to secrete luteinizing hormone, कोई ऐसा जेनेटिक डिसऑर्डर कि जिसमें एल एच हार्मोन की सिक्रीशन स्टॉप हो जाती है या उसकी सिक्रीशन जो है बिल्कुल कम हो जाती है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स की, तो उसकी वजह से भी बेसिकली dystrophia एडिपोजोजेनेटलिस कॉज हो सकती है। सिम्टम्स की बात करें तो ओबेसिटी इसका बहुत कॉमन सिम्टम होता है। सेक्सुअल इन्फेंटाइलिज्म, सेक्सुअल इन्फेंटाइलिज्म का मतलब ये होता है कि जो सेक्सुअल सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर होता है वो इनमें एब्सेंट होता है। अब सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर करेक्टर ये होता है कि मर्दों में बेसिकली मूछों का आ जाना, आवाज़ का भारी हो जाना, ये ये चीज़ें बिल्कुल एब्सेंट हो जाती हैं। फीमेल में डेवलपमेंट ऑफ ब्रेस्ट हो गया, आवाज़ का शार्प हो जाना, ये चीज़ें सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर कहलाते हैं। इसके अलावा ड्वार्फिज्म भी हो सकता है, और अगर ड्वार्फिज्म हो गया तो इसका मतलब ये हुआ कि जो डिजीज़ है वो बिल्कुल ग्रोइंग एज में स्टार्ट हो चुकी है। इसे हम इन्फेंटाइल और इसके अलावा प्यूबर्टल टाइप ऑफ फोरलिच सिंड्रोम भी कहते हैं। बच्चों में जो होता है उसे हम बेसिकली इन्फेंटाइल या इसके अलावा pre pubertal type of Froelich syndrome भी कहते हैं, और एडल्ट एडल्ट को जो है हम बेसिकली फोरलिच सिंड्रोम कहते हैं। यानी बच्चों में इसे हम फोरलिच सिंड्रोम कहते हैं या pre pubertal type of Froelich syndrome कहते हैं, और एडल्ट में हम इसे बेसिकली फोरलिच सिंड्रोम कहते हैं। Other features are loss of vision and diabetes. इससे डायबिटीज़ या डायबिटीज़ भी इसके कॉम्प्लिकेशन में शामिल है और लॉस ऑफ विजन भी इसकी कॉम्प्लिकेशन में शामिल है। इसमें हम आज डायबिटिक क्लाइंट को डिस्कस करेंगे, यानी कि डायबिटीज़ को डिस्कस करेंगे। और अभी हम जो ऑब्जेक्टिव्स कवर करेंगे उसमें बेसिकली जो डायग्नोस्टिक टेस्ट होते हैं पेशेंट के, उसके प्रोसीजर हो गए, उसको डिस्कस करेंगे। पैथोजेनेसिस, मैनिफेस्टेशन, एक्यूट और chronic complication of diabetes mellitus को डिस्कस करेंगे। असेसमेंट करेंगे पेशेंट का, हाइपो और हाइपरग्लाइसेमिक कंडीशन की असेसमेंट करेंगे। मेडिकल और pharmacological treatment for a diabetic client, diabetic client का फार्माकोलॉजिकल और मेडिकल मैनेजमेंट देखेंगे। और इसके अलावा केयर प्लान बनाएंगे, डाइट का प्लान बनाएंगे डायबिटिक पेशेंट के लिए। Nursing management of a newly diagnose diabetic client, newly diagnose diabetic client जो होते हैं उसके नर्सिंग मैनेजमेंट को डिस्कस करेंगे। Nursing management of a diabetic client who has a ketoacidosis, hypoglycaemia and who is undergoing surgery. ऐसे डायबिटिक क्लाइंट जिनमें कीटोएसिडोसिस डेवलप हो चुका होता है या हाइपोग्लाइसीमिया कंडीशन होता है या जो सर्जरी सर्जरी के प्रोसेस से गुजरते हैं उनको डिस्कस करेंगे। Physiological impact of diabetes mellitus का डिस्कस करेंगे और उनके फैमिली पर क्या असर होता है उसको भी डिस्कस करेंगे। Nursing responsibilities, long term management of diabetes, long term management of diabetes में नर्सिंग की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है उसको भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम डायबिटीज़ मेलिटस की बात करेंगे। डायबिटीज़ मेलिटस बेसिकली इसे हम डायबिटीज़ भी कहते हैं और ये ग्रुप ऑफ मेटाबॉलिक डिजीज़ होते हैं और इसमें बॉडी के अंदर ब्लड ग्लूकोज लेवल जो है हाई रहता है, उसकी वजूहात बहुत ज़्यादा हैं और टाइप्स जो हैं बुनियादी टाइप्स इसके दो टाइप्स होते हैं। आमतौर पर यह होता है कि दो वजह हो सकती है जब पेनक्रियास में आइसलेट्स ऑफ लैंगरहांस सेल होते हैं, जिसमें तीन किस्म के सेल होते हैं, एक को हम अल्फ़ा सेल कहते हैं, दूसरे को हम बीटा सेल कहते हैं और तीसरे को हम डेल्टा सेल कहते हैं।
जब बॉडी में ग्लूकोज की मिकदार बढ़ जाती है तो बीटा सेल इंसुलिन प्रोड्यूस करता है और उस इंसुलिन का काम ये होता है कि ब्लड में जो तमाम ग्लूकोज होते हैं उसको नॉर्मल स्टेट पे ले आते हैं और जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज होते हैं उसको लीवर और मसल्स में स्टोर करते हैं। लेकिन डायबिटीज़ मेलिटस में ऐसा कंडीशन पैदा हो जाता है कि जिसमें या तो बीटा सेल इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं करता या जो इंसुलिन प्रोड्यूस करता है उसका रिस्पॉन्स नहीं मिलता, यानी वो अपना काम नहीं करता, तो उसकी वजह से डायबिटीज़ मेलिटस जो है डेवलप हो जाता है। क्लासिकल सिम्टम्स की बात करें तो थ्री पीस के नाम से याद रखो, पॉलीयूरिया, पॉलीडिप्सिया और पॉलीफेजिया। पॉलीयूरिया का मतलब ये होता है कि बार बार पेशाब का आना, पॉलीडिप्सिया का मतलब होता है प्यास का, शिद्दत से प्यास बढ़ना, पॉलीफेजिया का मतलब होता है इंक्रीज हंगर यानी कि भूख का लगना। इसके दो टाइप्स होते हैं बुनियादी तौर पे, वैसे टाइप्स तो इसके बहुत ज़्यादा है लेकिन बुनियादी तौर पे दो टाइप्स होते हैं। सबसे पहले वाले टाइप्स को हम basically insulin dependent diabetes mellitus भी कहते हैं, इसके अलावा जुवेनाइल डायबिटीज़ भी इसे हम कहते हैं। इसमें बॉडी जो है इंसुलिन की प्रोडक्शन बॉडी नहीं करती, यानी बीटा सेल बेसिकली डिस्ट्रॉय हो जाता है और उसमें इंसुलिन की प्रोडक्शन स्टॉप हो जाती है होती है। सेकंड टाइप्स की बात करें तो सेटिंग सेकंड टाइप्स को basically non insulin diabetes mellitus भी हम कहते हैं और इसे हम एडल्ट ऑनसेट डायबिटीज़ भी कहते हैं। इसकी बात करें तो इसमें इंसुलिन रेजिस्टेंस पैदा हो जाती है, यानी इंसुलिन की प्रोडक्शन तो होती है लेकिन सेल जो है वो फेल हो जाते हैं, इंसुलिन उस पर जो सेल होते हैं वो प्रॉपरली इंसुलिन इस्तेमाल नहीं कर पाते और इंसुलिन की रेजिस्टेंस पैदा हो जाती है। दो वजूहात हो सकती है, या तो इंसुलिन की बिल्कुल डेफिशिएंसी हो जाती है या इंसुलिन जो पैदा होते हैं उस पर हमारे सेल रिस्पॉन्स नहीं कर पाते और ग्लूकोज को कन्वर्ट नहीं कर पाते। इस कंडीशन को हम diabetes insulin insulin non insulin dependent diabetes mellitus भी कहते हैं। इसके अलावा एडल्ट ऑनसेट डायबिटीज़ भी इसे हम कहते हैं। इसके अलावा गेस्टेशनल डायबिटीज़ है। गेस्टेशनल टाइप डायबिटीज़ जो है ये प्रेगनेंसी की कंडीशन में जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है उनमें डेवलप हो जाता है। उनको सबसे पहले डायबिटीज़ तो नहीं हो पाती इससे पहले, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान उनका जो ग्लूकोज लेवल होता है वो बढ़ जाता है और ये जो है प्रोसीड करता है टाइप टू डायबिटीज़ मेलिटस को। यानी कि अगर गेस्टेशनल डायबिटीज़ आ गया तो इसका मतलब ये होता है कि टाइप टू डायबिटीज़ मेलिटस भी डेवलप हो सकता है। Other form of diabetes mellitus include diabetes mellitus के अदर फॉर्म में बेसिकली कंजेनाइटल डायबिटीज़ भी है और ये genetic defect of insulin secretion, insulin की सिक्रीशन जो है जेनेटिकली उसमें डिफेक्ट हो जाता है और इसकी वजह से ब्लड ग्लूकोज बढ़ जाते हैं, जिसे हम कंजेनाइटल डायबिटीज़ भी कहते हैं। सिस्टिक फिब्रोसिस, सिस्टिक फिब्रोसिस की वजह से जो डायबिटीज़ होती है इसे हम उसे हम सिस्टिक फिब्रोसिस रिलेटेड डायबिटीज़ कहते हैं। Steroid diabetes induced by high dose of glucocorticoids and severe form of monogenic diabetes. Steroid diabetes जब स्टीरोइड के मेडिकेशन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं या ग्लूकोकोर्टिकोइड्स की हाई डोज लेते हैं तो उसकी वजह से भी डायबिटीज़ हो सकती है, क्योंकि ग्लूकोकोर्टिकोइड्स का मतलब ये होता है कि वो कार्बोहाइड्रेट की मेटाबॉलिज्म फास्ट कर देती हैं।
Mechanism of insulin release, insulin release के मैकेनिज्म को हम बात करेंगे। बेसिकली जो इंसुलिन होता है वो पेनक्रियाटिक बीटा सेल प्रोड्यूस करते हैं। इंसुलिन प्रोडक्शन जो है ज़्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है बीटा सेल में, यानी बीटा सेल उसको अपने स्पेसिफिक मिकदार में प्रोड्यूस करता है और इसको रिलीज़ जो है वो ट्रिगर्ड होती है फूड के ज़रिए। अगर हम फूड खाएंगे और उस फूड में जो है ग्लूकोज मिकदार होगी तो ग्लूकोज मिकदार को एब्जॉर्ब करने के लिए ही बीटा सेल इंसुलिन की प्रोडक्शन करेगा। डायबिटीज़ से कौन कौन से ऐसे ऑर्गन से, कौन कौन से ऐसे बॉडी पार्ट से जो इफेक्ट हो सकते हैं, तो ब्लू जो है ये more common in type one, जो ब्लू वाले से लिखे गए हैं ये टाइप वन में होते हैं और ब्लैक जो है टाइप टू में होते हैं। तो आइस ब्लर विजन होगी, यानी कि आइस में जो है धुंधलापन होगी और सेंट्रल में यानी कि सेंट्रल पार्ट की बात करें तो उसकी वजह से पॉलीडिप्सिया भी हो सकता है, पॉलीफीजिया भी हो सकता है, जो हाइपोथैलेमस का थर्स्ट सेंटर होता है जहाँ से हम प्यास को महसूस कर सकते हैं, उससे बार बार हमें प्यास लगेगी, पेशेंट को बार बार जो है प्यास की शिद्दत बढ़ जाएगी, पेशेंट जो है लिथार्जिक हो सकता है, पॉलीफेजिया हो सकता है पेशेंट को। सिस्टेमिक की बात करें तो वेट लॉस होता है, ब्रेथ की बात करें तो एसीटोन की स्मेल पेशेंट महसूस करेगा। गैस्ट्रिक में इफेक्ट की बात करें तो गैस्ट्रिक में नोजिया भी हो सकता है, वोमिटिंग भी हो सकता है, एब्डोमिनल पेन। रिस्पिरेटरी की बात करें तो रिस्पिरेटरी में बेसिकली कुसमॉल ब्रीथिंग जिसे हम हाइपरवेंटिलेशन भी कहते हैं। यूरिनरी में बेसिकली पॉली यूरिया और ग्लूकोज यूरिया, ग्लूकोज में यूरिन में बेसिकली ग्लूकोज जाएगा और यूरिन में यूरिन बार बार आएगा। Complication of diabetes mellitus, diabetes mellitus की कॉम्प्लिकेशन की बात करें तो सबसे पहले डायबिटिक कीटो एसिडोसिस होता है, कीटोन की मिकदार बढ़ जाती है और उसकी वजह से बॉडी में एसिड लेवल एसिडिटी बढ़ जाती है, जिसे हम डायबिटिक कीटो एसिडोसिस भी कहते हैं। हाइपरग्लाइसीमिया, ब्लड में बेसिकली ग्लूकोज लेवल बढ़ जाती है, जिसे हम हाइपरग्लाइसीमिया कहते हैं। डायबिटिक कोमा, पेशेंट कोमा की तरफ चला जाता है। रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन भी इस कॉम्प्लिकेशन में शामिल है। क्रॉनिक कंडीशन की हम बात करें तो क्रॉनिक कंडीशन में माइक्रो एंजियोपैथी हो सकता है, डायबिटिक कार्डियोमायोपैथी हो सकता है, हार्ट फेलियर हो सकता है, diabetic nephropathy, diabetic neuropathy, diabetic retinopathy. Retinopathy का मतलब जो रेटिना होती है आई की वो ख़राब हो सकती है। न्यूरोपैथी का मतलब किडनी ख़राब हो सकती है, सॉरी न्यूरॉन न्यूरॉन जो मसल्स होते हैं जो नर्व सिस्टम के ज़रिए कनेक्ट होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं। नेफ्रोपैथी का मतलब होता है किडनी ख़राब हो सकती है, हार्ट फेलियर भी हो सकता है। कार्डियोमायोपैथी से मुराद ये होता है कि जो मायोसेल होते हैं जिसे हम बेसिकली कार्डियोमायोपैथी भी कहते हैं, उसकी वजह ये होती है जो कार्डिक सेल होते हैं, कार्डिक मसल्स होते हैं, उसमें इन्फेक्शन हो जाता है। अभी हम ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट की बात करेंगे। ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट बेसिकली एक मेडिकल टेस्ट होता है जिसमें ग्लूकोज जो है पेशेंट को दिए जाते हैं, ग्लूकोज सैंपल जो है पेशेंट को दिया जाता है और उसके फ़ौरन बाद जो है ब्लड यानी कि खून का नमूना लिया जाता है, ब्लड सिरिंज के ज़रिए लिया जाता है और इस टेस्ट को बेसिकली डायबिटीज़ यानी कि डायबिटीज़ को डायग्नोस करने के लिए आमतौर पे इनिशियली यही टेस्ट किया जाता है।
The patient is instructed not to restrict carbohydrate intake in the days or weeks before the test. Test से पहले बेसिकली पेशेंट को इंस्ट्रक्ट करते हैं ताकि वो कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह ना ले और टेस्ट जो है टेस्ट को ड्यूरिंग एन इलनेस, यानी कि अगर पेशेंट को कोई इलनेस वगैरह होगी उस दौरान पेशेंट को ये टेस्ट वगैरह हम नहीं लेंगे पेशेंट का। The test should not be done during an illness as a result may not reflect the patient glucose metabolism when healthy. अगर पेशेंट किसी इलनेस के साथ आया हुआ है तो उस दौरान हम ये टेस्ट नहीं लेंगे, अगर पेशेंट नॉर्मल है तो उस दौरान हम टेस्ट लेंगे, उस हालत में ही इसका पता चल सकता है। Usually the oral glucose tolerance test, oral glucose tolerance जो होता है इसको मॉर्निंग में यानी कि सुबह फास्टिंग में जो है परफॉर्म किया जाता है। पेशेंट को जो है यानी कि आठ से बारह घंटे का जो सैंपल होता है वो सैंपल लिया जाता है और पेशेंट को बताया जाता है कि उसने कुछ भी नहीं खाना है और इस टेस्ट को ही बेसिकली डायबिटीज़ यानी डायबिटिक को डायग्नोस करने के लिए ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट ही दिया जाता है। प्रोसीजर की बात करें तो zero time baseline blood sample is drawn, blood sample लिया जाएगा। The patient is then given a measured dose. Patient को फिर दोबारा पिचहत्तर ग्राम ओरल ग्लूकोज सोल्यूशन देंगे ताकि वो उसको पी ले। पाँच मिनट टाइम के बाद ब्लड जो है दोबारा ब्लड दोबारा जो है लिया जाएगा और उसको बेसिकली कंपेयर करेंगे। The interval and the number of samples vary according to the purpose of the test. जो दो सैंपल लिए जाएंगे, एक तो पहले लिया गया था और दूसरा लिया गया था जो पिचहत्तर ग्राम ओरल ग्लूकोज जो दिया था, उसको दोनों को आपस में पैरेलल करेंगे कि किस में वेरिएशन आया है। For simple diabetes screening the most important sample is the two hour sample and the zero and two hour samples may be the only ones collected. जो टू आवर्स का सैंपल होता है उसको एक ही दफ़ा कलेक्ट किया जाता है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सैंपल होता है। मैनेजमेंट की बात करें तो डाइट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक्सरसाइज भी ज़रूरी है और इसके अलावा अप्रोप्रिएट मेडिकेशन जैसे कि इंसुलिन हो गया। In case of type one, type one जो है टाइप वन के पेशेंट बेसिकली इंसुलिन लगाएंगे और ओरल मेडिकेशन जो है और इसके अलावा इंसुलिन, ये दोनों टाइप टू वाले इन दोनों में से कोई एक लगा सकता है, लेकिन जो टाइप टू होते हैं वो ओरल मेडिकेशन पर भी अच्छा रिस्पॉन्स करते हैं। ओरल मेडिकेशन मेटाफॉर्मिन आ गए ग्लूकोफेज के नाम से, ये बेस्ट मेडिकेशन होता है और इसको हम फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट भी टाइप टू के लिए कंसिडर कर सकते हैं और ये गुड एविडेंस होते हैं। ये जो मोर्टेलिटी रेट होती है पेशेंट की उसको डिक्रीज कर देती है। अभी हम हाइपो और हाइपरग्लाइसीमिया को डिस्कस करेंगे। हाइपोग्लाइसीमिया की बात करें तो ग्लूकोज लेवल जो ब्लड में डिक्रीज हो जाते हैं लेस देन सेवेंटी मिलीग्राम पर डेसीलीटर, इस कंडीशन को हम बेसिकली हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं और ये डेंजरस कंडीशन होता है अगर इसको प्रॉपरली हैंडल नहीं किया गया। हाइपरग्लाइसीमिया की बात करें, जब ब्लड में ग्लूकोज की लेवल 180 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से बढ़ जाती है तो ये भी एक सीवियर कंडीशन होता है और इसे हम एक्यूट रिस्क ऑफ डेथ भी कहते हैं और ये long term consequences, long term consequences के साथ भी कैरी होता है। इसको भी मैनेज करना बहुत ज़रूरी होता है।
प्रिवेंशन की बात करें, जो एथलीट्स होते हैं, यानी स्पोर्ट्समैन होते हैं, उनको जो ब्रेसलेट्स होते हैं वो पहनना चाहिए ताकि उनकी आइडेंटिफिकेशन हो कि यह डायबिटिक पेशेंट है, मेडिकेशन प्रॉपर टाइम पे लेने हैं, जो रिकमेंडेड यानी कि डॉक्टर ने जो रिकमेंड किया है उसको प्रॉपर टाइम पे लेना है, रेगुलर मील्स खाना है, स्नैक्स खाना है, उसको मिस नहीं करना है। और इसके अलावा follow diabetic care plan, care plan बनाना है ताकि आर बी एस और एफ बी एस जिसे हम रैंडम ब्लड ग्लूकोज कहते हैं और फास्टिंग पे जो हम लेते हैं उसे हम फास्टिंग ब्लड शुगर कहते हैं, दोनों को मेजर करना बहुत ज़रूरी है। और स्पोर्ट्स और एक्सरसाइज जो है ये भी बहुत ज़रूरी है हेल्थी रहने के लिए। Avoid exer avoid exercise if the glucose level. अब ये पेशेंट के लिए, वो पेशेंट जो स्पोर्ट्स वाले पेशेंट होते हैं, अगर उनके ग्लूकोज मिकदार 100 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से डिक्रीज़ हो गया तो ये पेशेंट बेसिकली हाइपोग्लाइसेमिक कंडीशन की तरफ जा सकता है, तो उस दौरान एक्सरसाइज को अवॉइड करना है। और इसके अलावा अगर 250 milligram per decilitre with ketone present, अगर साथ साथ कीटोन भी आ रहे हों तो उस दौरान भी एक्सरसाइज को रोकना है। 300 milligram per deci per decilitre regardless of ketone presence, अगर कीटोन की मौजूदगी ना हो और 300 मिलीग्राम पर डेसीलीटर ग्लूकोज मिकदार बढ़ चुकी हो तो उस दौरान भी बेसिकली एक्सरसाइज को फ़ौरन स्टॉप करना है। अभी हम हाइपोग्लाइसीमिया की बात करेंगे तो इसमें seventy milligram per decilitre blood glucose level होता है, इसकी एबनॉर्मल रेंज होती है, इस कंडीशन को हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं। और इसके साइन एंड सिम्टम में हंगर शामिल होता है, यानी भूख लग जाती है, और इसके अलावा शेकनेस भी हो सकती है। ये किस दौरान हो सकती है? अगर कोई मील्स या स्नैक वगैरह मिस कर दे, दोपहर का खाना नहीं किया या सुबह का नाश्ता नहीं किया, या शेकनेस क्यों होगी? शेकनेस की वजह ये होगी कि मील या स्नैक्स यानी कि नाश्ता या दोपहर के खाने में जो है थोड़ी सी ताख़ीर की हो, थोड़ी सी देर की हो, उसकी वजह से शेकनेस हो सकती है। नर्वसनेस भी हो सकती है, पैलर भी हो सकता है। इसके अलावा कूल क्लैमी स्किन, पेशेंट का जो स्किन होता है वो कूल हो सकती है, ठंडी हो सकती है, बिल्कुल वाइट हो सकती है, इसकी वजह से डिजीनेस भी आ सकती है और इन्वायरमेंटल हार्ट हीट स्ट्रेस भी हो सकता है। हाइपरग्लाइसीमिया की बात करें तो इसमें ब्लड ग्लूकोज लेवल की मिकदार 180 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से बढ़ जाती है और इसमें स्किन जो है फ्लश हो जाता है, गर्म हो जाता है और इसके अलावा यूरिनेशन बार बार आती है और इसके अलावा हार्ट रेट जो है वो इरेगुलर हो जाते हैं, ब्रीथिंग भी इरेगुलर हो जाती है और नोजिया भी आता है, इमोशनल स्ट्रेस में पेशेंट चला जाता है। असेसमेंट की बात करेंगे, time of last meal, insulin dosage. Patient के हम सबसे पहले लास्ट इंसुलिन के बारे में बात करेंगे कि इंसुलिन लगाया था या नहीं, या दोपहर का नाश्ता, दोपहर का खाना या नाश्ता किया था या नहीं। इसके अलावा finger stick to measure blood glucose level. Finger stick से मतलब ये होता है कि ग्लूकोमीटर से हम उसका टेस्ट करेंगे इमरजेंसी सिचुएशन में। यूरिन टेस्ट हम करेंगे ताकि उसमें कीटोन तो मौजूद नहीं है। Best and worst food for diabetes, कौन से ऐसे बेस्ट फूड है और कौन से ऐसे बेकार फूड है डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए। तो वूल ग्रेन्स हो गए, अनाज वगैरह हो गया, आटा वगैरह हो गया, जैसे कि वूल व्हीट फ्लोर वगैरह ये अच्छे हैं। वूल ग्रेन्स में जैसे कि ब्राउन राइस, इसके अलावा क्रील्स जिसमें वूल ग्रेन भी शामिल हो, और कम मिकदार में शुगर मौजूद हो, ये बेस्ट फूड है। वूल ग्रेन ब्रेड यानी कि जो ब्रेड वगैरह हो गए वो भी ठीक है। इसके अलावा बेक पोटैटो और bake stick fries stick fries वगैरह हो गई, या इसके अलावा पोटैटो पोटैटो की जो यानी कि पोटैटो जो उबले हुए हैं वो भी ठीक है। इसके अलावा वूल ग्रेन भी दे सकते हैं। तो ये ऐसे फूड हैं जिसको नॉर्मल हालत में दे सकते हैं, डायबिटिक पेशेंट को दे सकते हैं, लेकिन कंट्रोल के साथ, क्योंकि इसमें भी कार्बोहाइड्रेट की कम मिकदार होती है। वर्स्ट चॉइसेस की बात करें, बेकार चॉइस में सफ़ेद आटा हो गया, वाइट फ्लोर हो गया, इसके अलावा प्रोसेस्ड ग्रेन हो गए जैसे कि वाइट राइस, सफ़ेद चावल वगैरह हो गए, cereals with little whole grains and lots of sugar, ऐसे क्रील्स वगैरह, ऐसे अनाज जिसमें शुगर की मिकदार ज़्यादा होती है, वाइट ब्रेड वाइट ब्रेड यानी कि सफ़ेद डबल रोटी, फ्रेंच फ्राइज़ वगैरह हो गया। इसके अलावा फ्राइड वाइट फ्लोर टोटल्स, ये ऐसी चीज़ें होती है जो पेशेंट की डायबिटिक मिकदार को यानी कि ग्लूकोज मिकदार को बढ़ा सकती है। तो बहुत बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट वीडियो ट्यूटोरियल में हम थायराइड ग्लैंड डिसऑर्डर को डिस्कस करेंगे।